हेलो आपका सौगत है मैं यूटुब चैनल में नाम है सौराव और आप देगन कैच्छर की यूटुब चैनल आज किस वीडियों हम कंपेशन करने माले DJI Mavic Mini वसे शोमी का फीमी एक्सेट एसी ड्रोन को तो दोनों थोड़े बहुत प्रैसे गाप बिट्वीन में आते हैं मत अब काइस पांच-छेजाद जार का गाप है न दोनों ड्रोन में तो मैं तो इसलिए गाइस मैं अच इस वीडियो को बना रहा हूं तो आपको बस एक काम करने कि आपको इस वीडियो को लाइक करना और हम को सब्सक्राइब करना है तो तब सबसे पहले अगर इन दोनों ड्रोन की स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो सबसे पहले आपको डिस्क्राइब करता हूं गाइस वेट के मामने में डीजी मैविक मिनी जीच जाता है क्योंग वह 249 जो कि ने नो कैटिगरी माता है इंडिया के रूल के हिसाब से बट मैविक जो फीम एक से च्टी वह 790 ग्राम से जो की मिनी में आता है तो इसलिए गाई उसके लिए पो लैस्शन आप पड़ता है बट कर अब इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना रखिए जो कि मैं तो आप खुछ से देख सकते हैं तो आप खुछ से देख सकते हैं तो आप पर हलका लेना है तो आप पर भाही लेना है तो आप पर डिपेंड करता है और केमरी की बात की जाए तो 2.7K की maximum recording करता है डीजी में 30 fps जिसका bit rate 40 mbps का और gimbal 3 fps मिल जाएगा आपको और fpv recording का rate में तक जो live आप recording देखोगे तो आपको 720p की HD quality ही मिलेगी और इसका sensor है 12MP का और sensor size है 1.5.3 inches का अगर वहीं Femex से testing की बात कीजिए तो आपको maximum 4K recording मिलेगी जो कि 30 fps पर 100 mbps का bit rate मिलेगा और 3 access gimbal मिलेगा और live fpv recording मिलेगी आपको 720p as well as 1080p की recording मिलेगी और इसमें sensor 12MP का और sensor size 1.3 inches का है और अगर इन दोनों drone's की range की बात की जाए तो range आपको 2 km की मिलेगी DJI Mavic Mini में और Femi Exit SC में आपको 5 km की मिलेगी जो कि बहुत जादा range है और अगर हम intelligent flight modes की बात की जाए तो DJI Mavic Mini में में आपको जादा modes मिलते है rocket, helix, droney और आपको एक और दो और modes मिल जाते हैं बट Femi Exit SC में सिर्फ smart tracking mode follow me mode मिलता है बट follow me एक बहुत important mode है जो कि drone में जातर होना चाहिए बट Mavic Mini में नहीं है बट उसमें और भी कुछ mode से इसलिए वो हो जाता है बट अगर obstacle avoidance की बात कीज़े तो इन दोनों ही आपको DJI Mag Mini में मिल जाता है और Femi Exit SC में नहीं मिलता है और अगर maximum speed की बात कीज़े है जोनों ही DJI Mag Mini में आपको मिलता है 48 km per hour की speed और Xiaomi ke Femi Exit SC में मिलता है आपको 64 km per hour की speed और अगर बैटरी की बात कीज़े है जो कि सबसे main important aspect है किसी भी ड्रोन में aspects है तो आपको 2400 mAh की आपको मिलेगी बैटरी DJI Mag Mini में और Femi Exit SC में आपको 4500 mAh की मिलेगी पर ज्यादा इसमें कोई difference भी नहीं है DJI Mag Mini का flight time है 30 minutes का और Femi Exit SC का 33 minutes सिर्फ 3 minutes का gap है जातो कि बहुत बड़ा difference भी नहीं इन दोनों के flight time में तो इसलिए दोनों ही drone अपने flight time में ठीक है क्यों आधा गंटा बहुत होता है क्ट्रोन को उड़ने के लिए और असारा काम आपका aerial shots लेने के लिए बाकि spare batteries तो होती है दोनों दोनों की और अगर नहीं इसमें आता नहीं है बड़ इसका नौरमल जो आता है वह 48000 आपको मिल जाएगा तो बड़ गाइस मैं आपको side by side comparison में दिखाऊंगो तो आप आगे इस वीडियो को देखिए पुरा side by side comparison आपको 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 आपक कि आज आज की वीडियो को कैसे लगी कंपरिजन मुझे कमेट करके बताएगा और साइसा हमें वीडियो को लाइक कर दिजिए गाई ऐसे ही और भी कंपरिजन आगे आने वाले हैं हमारे चैनल पर तो प्लीज हमारे चैनल जिरूर सब्सक्राइब कर जिएगा आपको नीचे आज पर बटन दिखराओं को सब्सक्राइब कर जिए और मिलते हैं तब नेक्स वीडियों तब तक के लिए थैंक्स वर वाचिंग